नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, क्या आप लोग भी उन लोगों में से हैं जो Push up एक्सरसाइज ठीक तरीके से नहीं कर पाते और दूसरे लोगों को देखकर थोड़ी सी जेलसी फील करते हैं जो कि बहुत अच्छी तरीके से Push up एक्सरसाइज को करते हैं? दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि Push up एक्सरसाइज जो होती है वो आपको स्ट्रोंग बनाने में और आपकी पूरी बॉडी के टोन को ठीक रखने में एक बहुत ही प्रभावकारी एक्सरसाइज है। लेकिन बहुत सारे हम में से ऐसे लोग होते हैं जो कि इस एक्सरसाइज को कर नहीं पाते। तो आखिर ऐसे कौन-कौन से कारण हैं, क्यों नहीं कर पाते हम इस Push up एक्सरसाइज को? और अगर आप भी इस एक्सरसाइज को नहीं कर पा रहे हैं तो आज की इस वीडियो में वो मेन कारण हम आपको बताने वाले हैं जिसकी वजह से आप शायद इस एक्सरसाइज को नहीं कर पा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं वो कारण क्या-क्या है। तो दोस्तों, एक्सरसाइज से पहले वार्म अप ठीक से नहीं करना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जिम में जाते हैं एक्सरसाइज करने के लिए, आप दूसरी किसी एक्सरसाइज को तो ठीक तरीके से करने के लिए पूरी तरीके से एक्टिव रहते हैं, लेकिन वार्म अप एक्सरसाइज को ज़्यादा गंभीरता से नहीं लेते हैं। यहीं पर आप सबसे बड़ी मिस्टेक करते हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको बता दें कि वार्म अप करने से आपकी तंग आई हुई मांसपेशियां ढीली हो जाती है, मांसपेशियों में फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है ताकि आप बेहतर तरीके से वर्क कर सकते हैं। वार्म अप करने से आपके शरीर में लचक आती है, जिसकी वजह से आप आसानी से कठिन से कठिन व्यायाम यानी कि एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप वार्म अप को भी जरूर करें, इसे नज़रअंदाज ना करें। दोस्तों, दूसरा कारण हो सकता है शरीर में पोषण की कमी। जी हाँ, अगर आपके शरीर को पर्याप्त पोषण नहीं मिल रहा है तो आपके शरीर में एक्टिवनेस की कमी हो जाती है। ऊर्जा की कमी के कारण आप कोई भी वर्कआउट अच्छी तरीके से नहीं कर पाएंगे। अपनी मांसपेशियों को मजबूत बनाने और अच्छी तरीके से प्रदर्शन करने के लिए प्रोटीन, फाइबर, अच्छी वसा और अन्य स्वास्थ्यिक पोषक तत्वों का सेवन करना सुनिश्चित करें। दोस्तों, अगला कारण हो सकता है वेट लिफ्ट ना कर पाने के कारण। जी हाँ दोस्तों, अगर आप वेट लिफ्टिंग नहीं करते हैं यानी कि वजन नहीं तोड़ते हैं तो इससे आपकी मांसपेशियां मजबूत नहीं बनेंगी। जी हाँ दोस्तों, हम ये नहीं कहते हैं कि बहुत ज़्यादा वेट लिफ्ट करें, लेकिन हर रोज़ कुछ न कुछ वजन उठाने की ज़रूर ट्राई करें। इससे दोस्तों आपके शरीर की गतिशीलता बहुत अच्छी तरीके से उस पर प्रभाव पड़ता है और वेट लिफ्ट करने से खास करके आपकी मांसपेशियां मजबूत बनती है, शरीर में ताकत प्रदान होती है। धीरे-धीरे करके आपकी मांसपेशियां बहुत ज़्यादा मजबूत बन जाती है। लेकिन अगर आप वेट लिफ्टिंग बिल्कुल भी नहीं करते हैं तो इस वजह से शरीर आपका वो ताकत नहीं ले पा रहा है जितनी ताकत लेने की उसे ज़रूरत होनी चाहिए। तो दोस्तों, वेट लिफ्टिंग भी ज़रूर करें।
दोस्तों, अगला कारण हो सकता है थके हुए होना। जी हाँ, अगर आपकी मांसपेशियाँ थकी हुई है तो आप अच्छी तरीके से वर्कआउट नहीं कर पाएंगे। अगर ऐसा है आप थका थका सा महसूस कर रहे हैं तो वर्कआउट के बीच में ब्रेक ले सकते हैं। आप दो दिन वर्कआउट के बीच में एक दिन स्किप भी कर सकते हैं। इससे आपकी परफॉर्मेंस बढ़ेगी और आप Push up करने में भी ज़रूर सफल होंगे। दोस्तों, आखिरी कारण है कसरत ही ठीक तरीके से नहीं कर पाना। जी हाँ दोस्तों, आपका पोस्चर एक्सरसाइज में एक इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है। दोस्तों, ये बिल्कुल मायने नहीं रखता कि आप एक एक्सरसाइज में कितना टाइम ले रहे हैं। अगर आप उसे ठीक ढंग से नहीं कर रहे हैं ना, तो आप उसे कितना भी ज़्यादा टाइम दे दे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए एक्सरसाइज को खुद के लिए आसान बनाने के लिए आपको धीरे-धीरे लेकिन सही ढंग से एक्सरसाइज को करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप गलत ढंग से एक्सरसाइज करते जाएंगे और आप सोचेंगे आज मैंने आधा घंटा वर्कआउट किया, आधा, आज मैंने एक घंटा वर्कआउट किया, तो वो सब फिजूल है। लेकिन हाँ, अगर आप ठीक तरीके से एक्सरसाइज करते हैं, वो भले पाँच मिनट भी करें, दस मिनट भी करें, तो वो आपके शरीर के लिए बहुत बेहतर होती है। इसीलिए जिम के ट्रेनरों को आपने देखा होगा कि वो भी आपको हेल्प कर सकते हैं। अगर आप कहीं गलत एक्सरसाइज कर रहे हैं तो वो आपको ठीक तरीके से ज़रूर बताएंगे। इसलिए सबसे पूछ कर और सही एक्सरसाइज को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, ये कुल मिला के वो मेन पॉइंट है जिसकी वजह से आप शायद Push up एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर इन कारणों को दूर कर देंगे तो आप Push up एक्सरसाइज ज़रूर कर पाएंगे। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की एक और इम्पोर्टेंट जानकारी, जिसमें आप ज़रूर जान गए होंगे कि आखिर आप Push up एक्सरसाइज क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।